Let's start, क्योंकि ऑलरेडी आठ सवा आठ हो जाते हैं। स्टार्ट करते हैं। आप लोग अपनी स्क्रीन पे कुछ तो देख पा रहे हो ना?
मैम इस मंथ इस मंथ मेरे मेरा ऑटोमेटिक पैसा कट गया।
हम्म,
Yes ma'am.
Month का।
क्या बोल रहे हो आप?
मेरा ऑटोमेटिक पैसा कट गया मेरे एटीएम से। जूम के लिए, जूम मीटिंग का।
मुझ- मेरे को आपका आवाज ही नहीं आ रहा, आप क्या, क्या बोल रहे हो?
मैम हम बोल रहे हैं मेरा एटीएम से ऑटोमेटिक पैसा कट गया जूम मीटिंग के लिए, तो पे करते हैं ना।
वो खत्म हो गया, आपको पे करना है ना?
तो बाद
ये लो, मैं अभी जी पे करती हूँ।
हम पे कर दिए जी। नहीं हम छोड़िए हटाइए, हम पे कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको बोलना था।
नहीं आप, अरे मुझे ब- बोलिए आपको कितना जी पे करना है, मैं अभी करती हूँ।
नहीं मैम नहीं करिए, रहना दीजिए।
अरे मुझे बोलिए, मैं कर देती हूँ ना।
नहीं मैम।
ये जो फोर टू जीरो सेवन है ना आपका नंबर लास्ट में, जहाँ पे आपको जी पे करती हूँ मैं।
मैम मत कीजिएगा, मत कीजिएगा।
अरे क्यों ना?
क्योंकि मैम हम भी तो पैसा देंगे ना, हम भी तो पढ़ रहे हैं ना।
अरे ठीक है ना, जब आपके पास आया अभी उस दिन आपका पॉकेट से पैसे चोरी हो गए, पर्स चोरी हो गया, तो इतना तो हम कर ही सकते हैं ना।
नहीं मैम, पे कर दिए हैं, ठीक है।
चलो, कल हमने 154 के ऊपर काफी सारी चीजों पे डिस्कशन किया। आज मैंने सोचा कि 154 प्लस आप लोगों को जो 154 का क्राइटेरिया एक रहता है वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए मेरे हिसाब से। तो let's start and let's begin. आपके स्क्रीन पे शेयर हो रहा है ना सब?
जी मैम शेयर हो रहा है।
चलो, अब जब एफआईआर होती है तो एफआईआर जाती कहाँ है?
हेलो।
एफआईआर जाती कहाँ है, कहाँ जाती है एफआईआर? तो एफआईआर किसी के होने के बाद में एफआईआर घर पे तो नहीं पड़ी होगी, किसी के घर पे या दुकान पर तो नहीं जाएगी ना। तो ये आपको पता है कि पुलिस स्टेशन में होती है। लेकिन क्या ये एफआईआर पुलिस स्टेशन पे ही रहती है या ये आगे भी जाती है? ये एफआईआर पुलिस स्टेशन के बाद में कोर्ट में जाती है। ये जो एफआईआर होती है ये कहाँ जाती है? ये कोर्ट में जाती है।
समझा आपको? और ये कोर्ट में कैसे जाती है? जो वहां का, अ, पुलिस इंचार्ज होगा, ठीक है, पुलिस इंचार्ज होगा बोले तो कांस्टेबल भी अपन बोल सकते हैं यहाँ पर, बिल्कुल कांस्टेबल को भी यहाँ पर अलाउड है, ठीक है, कांस्टेबल।
Investigation officer.
वो जाके एफआईआर को कहाँ पे लेके जाता है? वो एफआईआर को कोर्ट में लेके जाता है और कोर्ट में इस एफआईआर का रिकॉर्ड बन जाता है। एफआईआर को, अ, इसकी एंट्री की जाती है, जो कि कोर्ट का रजिस्टर होता है, वहां पे इसकी एंट्री की जाती है, कौन सा, अ, पुलिस स्टेशन का है, कहाँ से आया है, और पूरा उसका एफआईआर नंबर जो होता है वो सारा का सारा डेटा एंट्री उसके अंदर होता है। यहां तक समझ में आया मैंने क्या कहा?
Yes ma'am.
ठीक है ना, नो डिफिकल्टी आनी चाहिए अभी आप लोगों को। चलो आगे बढ़ाती हूँ मैं, जैसे कि आप तक यहाँ तक तो समझ ही गए हैं। तो एफआईआर के खिलाफ आप लोगों की आवाज देखो कैसे चलेगी अब। अब यहाँ पर आप देखोगे कि एफआईआर के बाद जो इन्वेस्टिगेशन हो रही थी उसके बाद क्या PANCHNAMA होता है क्या? What do you mean by panchnama? ये PANCHNAMA होता क्या है? ये PANCHNAMA कौन करता है? ये PANCHNAMA क्यों किया जाता है? What is the reason of the panchnama? क्या आपने इससे पहले ये वर्ड PANCHNAMA कहीं पे सुना है क्या? Have you heard this word panchnama?
जी मैम सुने हैं।
सुना है कि सिर्फ सुनने के लिए सुना है? सिर्फ सुनने के लिए सुना है?
मैम तो थोड़ा बहुत जानते हैं।
थोड़ा बहुत जानते हो PANCHNAMA के बारे में? यहां से PANCHNAMA से आपको पांच का कुछ समझ आ रहा है कि फाइव, पांच जनों की बात हो रही है यहाँ पर, कुछ ऐसे तो समझ आ ही रहा होगा। फाइव पीपल के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। फाइव पीपल बोले तो कौन, PANCHNAMA कौन करता है, पंचास कौन होते हैं, ठीक है, पंचास कौन होते हैं, PANCHNAMA क्या होता है, ये पंचास का काम क्या होता है, इन्हें कौन बुलाता है। When you perform seizure and write down the accused information, यानी कि आप जो भी आर्टिकल्स को सीज करते हैं, जो भी यहाँ पर देखो PANCHNAMA हो रहा है, देखो यहाँ पे स्क्रीन पे देखो, आपको सामने सामने देखा रहेगा कि ये पुलिस लोग मिलके आए PANCHNAMA करने की कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, लोगों को बुलाएंगे, देखो कैसे विटनेसेस को बुला के आगे काम किया जाएगा। When you write crime scene in detail, जब आप क्राइम सीन के बारे में डिटेल में लिखते हैं, कौन लिखता है बताऊंगी, so that detail has to be mention in the panchnama. वो सारे के सारे क्राइम सीन के जो डिटेल्स होंगे उस PANCHNAMA में बिल्कुल लिखे हुए होने चाहिए।
PANCHNAMA जो है एक असेंशियल पार्ट ऑफ क्रिमिनल। अभी देखो यहाँ पर है ना, मैं आपको बता रही हूँ कि ये PANCHNAMA सिर्फ क्रिमिनल केसेस में नहीं, सिविल में भी होता है। आप बोलेंगे मैम ये क्या बोल रही हो, सिविल में कैसे PANCHNAMA होगा, जैसे क्रिमिनल में होता है वैसे ही सिविल में होता है क्या? नहीं नहीं, थोड़ा प्रोसेस अलग होता है, पर दोनों में होता है, प्रोसीजर जो अडॉप्ट करते हैं। ठीक है, ये PANCHNAMA कौन करता है आगे देखो। In criminal investigation, it is used to support evidence of the investigation conducted at the crime scene, seizure if any, from accused, identification of accused, etc. यहाँ पर जब क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन होती है तो उस एविडेंस को सपोर्ट करने के लिए जब पुलिस वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करती है, कहाँ पर? क्राइम सीन पर, जहाँ पर वो घटना जब घटी है, मर्डर होने दीजिए, रेप होने दीजिए, कौन सा भी कॉग्निजेबल ऑफेंस होने दीजिए, कौन सा भी ऑफेंस होने दीजिए, ठीक है। सीजर इफ एनी, यानी कि अगर वहाँ पे समझो चाकू है, तलवार है, बंदूक है, राइफल का गन का गोली है, जो भी है, कपड़े हैं फटे हुए हैं, सीमन का ये है, जो भी है, जो भी चीजें मैं बोल रही हूँ वहाँ पर, तो वो अक्यूज और उसकी आइडेंटिफिकेशन की कौन है वो, ये PANCHNAMA में होता है, ये PANCHNAMA है। इसके प्रोविजन क्या है कि पन-, PANCHNAMA is made to convince the court that the officer in charge has in fact carried out the investigation, search और एनी सीजर और हैव एक्टेड अपॉन द डायरेक्शन। इसका मतलब क्या है कि ये प्रोविजन के अंदर जो PANCHNAMA होता है ये कोर्ट को कन्विंस करने के लिए बनाया जाता है कि जो ऑफिसर है वहाँ घटना स्थल पे है, उसने ये सारी इन्वेस्टिगेशन की है, जो सर्च करना पड़ता है, जो उसको वहाँ के आर्टिकल्स है उसको सीज करने पड़ते हैं। अगर आप सीआईडी देखते होंगे ना, सीआईडी बहुत सारे बच्चों को और घर के बड़े बुजुर्गों को भी मैंने देखा है सीआईडी चालू करते हुए, अरे सोनी टेलीविजन तो लगा सीआईडी आता होगा। Many many people look after Sony television for CID. आप इसमें वो ही नहीं देखते हो कि चल दया दरवाजा तोड़ दे, सिर्फ उतना ही नहीं रहता इसमें, कैसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन कैसी है, कैसे PANCHNAMA करती है ना, ये सब आप लोगों को मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये जब इन्वेस्टिगेशन के बाद का ही प्रोसेस होता है, एफआईआर होने के बाद में जब पुलिस क्या करती है, वारदात पर जाती है जहाँ पर ऐसा कुछ घटना घटी है, तो उस समय जब वो इन्वेस्टिगेशन करती होती है तो विटनेसेस को पकड़ती है, आओ भाई आओ, बताओ बताओ बताओ, तूने क्या देखा, तूने क्या किया, तूने क्या, तूने क्या, वो ऐसा वैसा। तो PANCHNAMA में कंटेंट्स क्या होने चाहिए? देर इज नो गाइडेंस की जो, अ, प्रिस्क्रिप्शन है about the contents of PANCHNAMA, यहाँ पर सॉरी अंडर CrPC होगा, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। और एनी स्टैच्यू, मतलब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि PANCHNAMA को लेकर आप पूरा CrPC दो चार आंखों से पढ़ लीजिए, दस आंखों से पढ़ लीजिए, बारह आंखों से पढ़ लीजिए, जितनी आंखें उतने पढ़ लीजिए यार। मैंने तो कभी भी PANCHNAMA को लेकर कहीं नहीं पढ़ा। CrPC की बात कर रही हूं मैं, CrPC। आप में से किसी ने PANCHNAMA को लेकर CrPC के अंदर पढ़ा है क्या? Name and place of a police station और any other authority conducting the same, यानी कि उसके अंदर क्या होना चाहिए कि पुलिस स्टेशन का पूरा जो अथॉरिटी है जो PANCHNAMA को कर रही है उसका जगह होगी, पुलिस स्टेशन का नाम होगा, या कौन सी अथॉरिटी है जो उसको कर रही है। Name and address of the panchas witness, यानी कि जो, अ, जो PANCHNAMA कर रहे हैं उसके विटनेसेस जो है, जिसे अपन पंचास कहते हैं, विटनेसेस is equals to पंचास, मालूम है ये बात? ये जो पंचास होते हैं ना, ये विटनेसेस होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं आपको पता है? विटनेस बोले तो क्या? साक्षीदार, जो आके विटनेस देते हैं, गवाह, गवाह, गवाही
मैम गवाह गवाह।
पंच विटनेस कहते हैं ना मैम?
वाले जो, हाँ हाँ,
पंच विटनेस कहते हैं ना?
पंच विटनेस कहते हैं। बेटा आपको टाइप्स ऑफ विटनेसेस भी दिखाऊंगी कि पंच विटनेस क्या होता है और कैसे ये किया जाता है, ठीक है। पर उनके नेम क्या है, एड्रेस ऑफ पंचास विटनेस, यानी कि वो लोगों का नाम क्या है, उनकी उम्र क्या है, उनका एड्रेस क्या है, वो पांच लोगों का पूरा डिस्क्रिप्शन होता है उसके अंदर। Record of time when it was commence and when ended, यानी कि जब PANCHNAMA शुरू होता है वो वहां से पहले टाइम रिकॉर्ड होता है कि यहाँ पे शुरू कर रहे हैं और यहाँ पे हमारी PANCHNAMA करते समय ये सारी चीजें खत्म हुई। Name and rank of the officer containing the panchnama, यानी कौन सा ऑफिसर PANCHNAMA कर रहा है, वो कौन से रैंक का एसआई है, जो भी उसका रैंक है उसके अकॉर्डिंग एएसआई है, पीआई है, पुलिस इंस्पेक्टर है, या जो भी वो है, तो उसका जो रैंक होगा वो PANCHNAMA करते समय वो सब मेंशन होना चाहिए उस PANCHNAMA में। और मैं आपको बता दूं कि जब CrPC या क्राइम क्रिमिनल केस जो होता है ना, जब हम क्रॉस करते हैं ना, तो ये PANCHNAMA के ऊपर तो जबरदस्त क्रॉस होती है। ये तो हमारा एक माध्यम है जिसपे हम लोग पुलिस वाले को रगड़ रगड़ के पूछते हैं, ये बता, ये बता, ये बता, ये तूने लिखा था, ये तूने किया है, पर बताऊंगी ऐसे नहीं, ठीक है। Details of a particular place of person, signature of the officer and all the panchas, details of the seizure if any, ये सारे के सारे डिटेल्स उसमें लिखने पड़ते हैं कि कौन सी जगह है, कितने लोग हैं, उसमें सिग्नेचर उस ऑफिसर का करता है, और वो सारे पंचास जब वहां पे वो मौजूद होते हैं। और डिटेल ऑफ अ सीजर, यहाँ पे तो पूछा जाता है कि आप अपने पुलिस स्टेशन से ये PANCHNAMA बना के पहले से ही लेके आए थे ना। ये क्रॉस का क्वेश्चन होता है, ये सजेशंस का क्वेश्चन होता है, बताऊंगी कैसे। Details of the place where panchnama is to be done, जहां पे वो PANCHNAMA करने का है वो प्लेस का पूरा डिटेल्स रहता है। Date and place of the seizure, who did the panchnama, Who did the panchnama? Who was the investigation officer and the name of all the five witnesses? यानी कि कौन आयो था, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर उसमें कौन था और उसका नाम और वो सारे पाँच विटनेसेस जो वहाँ पे मौजूद थे। This is the real, this is the all the content that you have to mention in the panchnama. ये सारे के सारे कंटेंट्स जो है, जो detail of the place, particular person, signature उस ऑफिसर की, उस पंचा की सिग्नेचर, सीजर अगर उसने चाकू किया है, तलवार की है, खून के ये है, जो भी है वो सब डिटेल होने चाहिए। वो कौन सी जगह पे PANCHNAMA हुआ है, डेट क्या है, टाइम क्या है, क्या सीज किया था, और वो वाज the investigation officer, यानी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का पूरा नाम, उसके बारे में सब कुछ जानकारी होने के साथ साथ ये सब इंपॉर्टेंट है कि जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर काम कर रहा है उसके ऊपर तो उसका नाम आएगा, और जो फाइव विटनेसेस थे जिसे अपन पंचास कह रहे हैं, विटनेसेस is equals to पंचा पंचास पंचास, ठीक है, ये एक कंटेंशन है जो एक PANCHNAMA में होनी चाहिए। इसको तो क्रॉस में रगड़ के अपन खेल सकते हैं, ठीक है। आ रही है बात समझ में?
Madam witnesses means panchayat means five है ना मैडम?
हाँ, these are the five witnesses ना, who वर, मतलब जब भी, अ, क्राइम होता है तो they, uh, they take them ना to with them on the crime scene, and after that they also stand at, you know, these are the reputed persons actually.
Yes ma'am.
ये पंचास एक्चुअली, uh, रेप्यूटेड पर्सन्स भी होते हैं, और you can say like that also. Now अब हाँ
Compulsory five members.
मैम इसमें व्हाइट कलर आएँगे?
क्या
White collar, white collar person.
नहीं, व्हाइट कॉलर पर्सन नहीं बोल सकते हैं, जाने माने भी बोल सकते हैं, अननोन भी बोल सकते हैं, ऐसा नहीं है। इनकी क्राइटेरिया को आगे मैं बताऊँगी आपको कैसे है इनकी क्राइटेरिया को और इनको कैसे ये देखते हैं। Now types of PANCHNAMA, यहाँ पर स्पॉट PANCHNAMA आप लोगों ने सुना होगा। भाई स्पॉट PANCHNAMA क्या होता है? कहीं पर स्पेलिंग मिस्टेक हो तो उसे इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि मैंने बहुत फास्ट टाइपिंग की थी इसीलिए शायद मेरे से रह गया होगा। So please excuse me for this. This panchnama is generally drawn by IO. Spot panchnama IO करता है। वो क्या करता है, जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है वो विजिट करता है क्राइम सीन पे, ठीक है। वो क्या करता है, उस स्पॉट पे जाता है जहाँ पर क्राइम सीन हुआ है, जहाँ पर, अ, घटना घटी है, एक्सीडेंट हुआ है, मर्डर हुआ है, रेप हुआ है, जो कुछ भी हुआ है, ठीक है। The PANCHNAMA, हाँ, the panchnama contains the details of the crime During the visit of the IO and the panchas, यानी कि यहाँ पर आईओ और पंचास मिल के उन क्राइम सीन पे जाते हैं और जो डिटेल्स होते हैं उन्हें लिखा जाता है और उस डिटेल को इंक्लूड करता है कि प्लेस कैसी थी, छोटी जगह थी, रूम था, आइसोलेटेड प्लेस थी, या फिर वो कुछ, अ, आसमान के नीचे वो लोग कर रहे थे, या कोई पब्लिक प्लेस थी। तो ये PANCHNAMA में होनी चाहिए, ठीक है। और वो पोजीशन ऑफ लाइंग थिंग्स, यानी वो जो डेड बॉडी होती है, आपने देखा होगा कि वो आड़ी पड़ी थी कि टेढ़ी पड़ी थी, कि उसमें कितने चाकू लगे हुए थे, उस बॉडी का डिटेल जो बोलते हैं ना हम लोग, वो बोला जाएगा। और लाइंग थिंग्स का मतलब है कि समझो, अ, किधर चाकू पड़ा था तो खून के धब्बे किधर थे, तो कोई चीज कहाँ थी, तो वो सब होना चाहिए। Investigation will write down the body was in which position, यानी कि उस इन्वेस्टिगेशन में जो बॉडी होती है, यानी कि अगर मर्डर की बात की जाए तो जब स्पॉट PANCHNAMA किया जाता है तो वो बॉडी जो थी, जो, जो पर्सन मर गया था वो कौन से पोजीशन में था, उससे अगर मतलब उस हर एंगल को लेके देखा जाता है और उस समय ये देखा जाता है कि ये कैसे किया गया है, चाकू ऐसा मारा गया है, चाकू ऐसा मारा गया है, या फिर नारियल का जो अपन कोयता जिसे हम कहते हैं उससे मुंडी तो नहीं उड़ी हुई है, या उसका जो पीसेस ऑफ, अ, बॉडी जैसे कट करते हैं, आपने देखा होगा कि डीप फ्रीजर में बॉडी कट करके फ्रीज में रखा गया था। This incident everybody must be doing as a law student, as a law oriented person, जो भी यहाँ पे बैठे हुए हैं उनको डेफिनेटली इस चीज के बारे में मालूम होगा, है ना।
Ma'am,
hmm,
good evening. Ma'am, can I ask you a question regarding this PANCHNAMA?
Good evening. Yes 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 yes,
Ma'am, हम एक्सट्रीम क्राइम्स के टाइम पे तो डेफिनेटली PANCHNAMA होता है, But where where there is there is like civil FIR भी और नॉर्मल एफआईआर, तो when there is destruction to property, whatever destruction, police are under obligation to come and do the PANCHNAMA.
correct. इसलिए तो मैंने बोला है कि सिविल और क्रिमिनल दोनों PANCHNAMA होता है।
दोनों होते हैं, but uh, when they do not do that and repeatedly do not do that, so uh, would that amount to, uh, is it tantamount to justice or their duty?
हाँ हाँ। हम्म। Obviously, obviously, 100% dear, 100%, obviously, they are duty bound to do that, no?
It is.
Uh, ma'am, in some cases ma'am मुझे एक्चुअली थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता है where there is child rape या anything of bodily injury, if it is bled injury, bleeding occurs, then they are very quick for it because उनके पास आएगा नहीं तो.
hmm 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 hmm.
But if there is blunt, blunt injury, I have seen 99% they don't bother.
हाँ.
MLC करो और बाद में हम डिसाइड करेंगे. Whereas a blunt injury externally could lead to a blunt, to a serious internal injury or discomfort.
See, depends.
So are they, हाँ, are they under obligation?
Actually, तो they are under the obligation.
They are. Okay, okay.
Yes, of course they are under the obligation.
Ma'am, मुझे कंफ्यूजिंग होता था कि how do they decide? इसलिए I, I wanted you to throw light.
See, there are there are citation which speaks about this. I will share you one citation. It is mandatory for them to come, whatever it is, even if it is civil, even if it is criminal, like if it is bleeding or something, they run and come because it will come upon them.
Correct.
This, this is a main fact. But the situation is not this. So they try to bypass these things, but it is mandatory for them. They cannot bypass this situation. There are certain citations which states that. Have you read any citation about this?
Ma'am, I showed some citations also. I will share with you also. Ma'am, Bund Garden का ही केस है. Bund Garden has become so pathetic. They don't do anything other than uh, ble-
Bund Garden complaints with the officers and everything is lot of officers. अब मैं कुछ यहाँ पे नहीं बोलूंगी. We get many complaints. I have many cases about the Bund Garden. They don't act civil also. They don't act in a criminal thing also.
हाँ, तो ma'am, that means it is, it is, you know, uh, another obligation that they, they are following.
Yeah, yes, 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 yes. I don't know from where they have studied or where what knowledge they have got that they act not even uh, legally तो उनको कुछ भी नहीं पता है, but किधर ना किधर अब मैं यहाँ पे word नहीं use करूंगी, छोड़ो.
मतलब, no, no, I just wanted to know, ma'am, वो uh, जो lady है वहाँ पे, she said, uh, don't teach me law just because you are a advocate.
hmm. Lawyer. Yes.
हाँ, she, she said that. She said, if you are not satisfied with me, you can go higher, but I'm not going to do the panchnama.
I am not going to do the
Panchnama. It's too late for me to call anybody and it is too late for me to do the panchnama. ये उसके अल्फाज है।
हम्म तो this this is my job about to do that. You could you could have given an application in writing over there itself.
Ma'am, they don't take the police.
That I am no, though they don't take, आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे डाल दो। CC to the police station that I am standing in the this police station. I have been asking the senior police inspector that she's supposed to do the uh, IO, uh, the Panchnama. Now she's saying that it is not the right time to do it as uh, all the panchas and everything. I don't, I am not in a possible way to call everyone from here. So it's not possible. So you could have written this application uh, rather than CC to commissioner, rather than CC to CP and all. Immediately आप खड़े खड़े करते थे आप उधर।
Ma'am, मैंने उस वक्त तो नहीं किया, but what I, but then there was uh, similar instances which began to repeat. So then we said we will do a collective analysis on faltering.
hmm
That means it shows a, मतलब you understood na ma'am?
या हाँ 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 हाँ।
हाँ, I will do, हाँ, like that. मतलब delay है but not from my side, ऐसा.
Though, but you could have done it at that moment itself. No, dear, why to wait? Now you have a mobile mm, there itself, we can do everything. It is not necessary that we need a typing, we need a printer, or we need something. If she was not doing from there itself, from there itself, you could have used in the web portal.
Uh, ma'am, I did not do it at that time. हाँ.
Immediately आप वहां से ईमेल करते सीपी को, एसपी को, और इनको कंसर्न सीसी में रखते कि I met this, मैंने किया है, मैंने किया है कि this IO is not taking an application from me, मैंने डाला है ऐसे भी। और उनकी ड्यू, उनकी ड्यूटी हमको तो उनको सिखाने का है, if they are not understanding तो we'll make them understand in our language then.
Okay. Okay, ma'am. Ma'am, I have left the evidence as it is. I have not tampered with it, but uh, I'm going to take action on.
Though though not tempered, but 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 ahead it will be a problem for you, no. Though not tampered, no, बाद में तो they can take this uh, ना कि एविडेंस को टेम्पर किया गया है, this and that. जब आपको immediately you can take the cognizance, immediately आप वहां पे एप्लीकेशन ड्राफ्ट करते, इमीडिएटली आप सीधा सीधा सीसी मार के सबको छोड़ देते वहीं पे। देखो उन उनके सीनियर्स भी वो वहां पर आपको मिलते थे।
हाँ मैम, वो तो ma'am, we have done it, but there is no response on that aspect. Again, there is no response.
तो though there is no response, sending email to, हाँ ठीक है ना, दो रिस्पॉन्स नहीं रहेगा, पर ahead they are answerable for this.
So, and it is continuing.
This is a good evidence for you. I was standing here, I have asked the IO, IO is denying to do his duty.
Mm, ma'am, w- uh, what I'll do is I'll again give a second set and I'll do that.
If they are not taking, just let me know.
Ma'am, I'll, I'll, I'll do it and I'll, I'll consult you one more time.
Fine, चलो फर्दर बढ़े।
Thank you, ma'am. Thank you.
Most welcome. Now अब हमने स्पॉट PANCHNAMA को देख लिया, इन्वेस्टिगेशन जब होती है तो बॉडी कौन से पोजीशन में है ये सब देखा जाता है, ठीक है ना।
Yes.
उज़मा, वेयर is Uzma? Uzma, Vicky, Uzma कहाँ है?
No, ma'am, she is not here.
okay,
Ma'am class में नहीं है।
I think she went to exams, ma'am.
अच्छा हाँ, today sir exam, no,
नहीं आज उसका एग्जाम नहीं था।
In on the way.
On the way coming back. Okay, now seizure PANCHNAMA, हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
ma'am उसका एग्जाम आज नहीं था।
When IO collects the evidences that comes under the seizure PANCHNAMA, seizure PANCHNAMA का मतलब ये होता है कि पूरे के पूरे जो सबूत होते हैं जो आईओ वहाँ से कलेक्ट करता है, सीज करता है उन सब चीजों को और एक पैकेट में डाल के उसको पूरा ये सील करता है, तो वो PANCHNAMA is drawn when it seizes the IO some articles from the accused person or any other person at the crime scene, article seized from the crime scene or any other place. There can be number of seizure panchnamas in one single case depending upon the article seized from one several spots places. अब यहाँ पर जरूरी थोड़ी है कि एक ही स्पॉट होगा, अलग-अलग स्पॉट पे भी गए रहेंगे PANCHNAMA करने के लिए, तो सिंगल केस नहीं है उस पे, तो डिपेंड आर्टिकल्स डिफरेंट भी हो सकते हैं, बहुत सारे भी हो सकते हैं। तो सर्वल स्पॉट प्लेसेस पे जाने के बाद में जो भी नंबर ऑफ सीजर PANCHNAMA होता है in one single case depend upon the articles, articles के ऊपर डिपेंड करता है। This called a seizure PANCHNAMA. Inquest PANCHNAMA, मुझे पता है आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं आता होगा ये PANCHNAMA को लेकर, आप ये सोचते होंगे कि CrPC में 154 में कहाँ लिखा है, ये क्या पढ़ा रही है हमको बैठ के, है ना। आप लोगों को डेफिनेटली ये लगता होगा, करेक्ट बात है ना।
No, ma'am. No, ma'am.
नहीं ma'am.
It is very interesting.
हो सकता है कि आपको 154 के अंदर जब सीजर PANCHNAMA इंक्वेस्ट आप लिखा ही नहीं है तो आपको समझेगा कहाँ से।
मैम इनफैक्ट PANCHNAMA पता नहीं था, पता तो चला।
हाँ सही बात है, PANCHNAMA नहीं पता था, पता तो चला, लेकिन ये 154 के साथ में मैं क्यों पढ़ा रही हूँ PANCHNAMA? आप में से कोई बताएगा तो मैं थोड़ा आगे जाऊँ कि मुझे भी इंटरेस्ट आना चाहिए कि आपको अच्छा लग रहा है, समझ आ रहा है।
Yes, ma'am. It is so interesting. Thank you, ma'am.
Ma'am,
होगा।
Ma'am, this is a procedure.
FIR के साथ Panchnama होगा।
Ma'am, this is a
hmm.
मैं जब FIR कराएँगे तो उसी टाइम पे तो एविडेंस वगैरह जो भी उसको सीज करना होगा उसी टाइम तो करेगा वो।
procedure that cannot be avoided.
हाँ, लेकिन 154 में ऐसा लिखा है क्या किधर?
नहीं लिखा नहीं है लेकिन प्रोसेस यही होगा।
ठीक है ना बेटा, प्रोसेस तो यही होगा, लेकिन ये प्रोसेस को लेकर हमें कहाँ पे पढ़ना पड़ता है पता है आप लोगों को? ये तो CrPC में आप कहीं नहीं पढ़ेंगे। इसको कहाँ पढ़ा जाता है? इसको कहाँ पे पढ़ते हैं हम लोग?
मैम इन्वेस्टिगेशन का प्रोसीजर होगा उस वाले में।
बेटा आपने CrPC में इंक्वेस्ट PANCHNAMA, स्पॉट PANCHNAMA, ये जो मैंने अभी आपको रीड करके दिखाया, कहीं पे भी लिखा है क्या?
नो मैम, ये संभव नहीं है।
और आप जो बोल रहे हो उस समय भी तो ये नहीं पढ़ता है हम लोग कहीं पे भी।
No ma'am.
Sonia, आपने कहाँ पढ़ा है?
Yes, ma'am.
आपने पढ़ा है PANCHNAMA को लेकर कहाँ पे, CrPC में?
No, ma'am.
तो हम PANCHNAMA कहाँ पे पढ़ के आए हैं? कहाँ पे पढ़ा है PANCHNAMA?
Evidence Act में.
कौन से सेक्शन में? 159?
Ma'am,
section number 159।
Criminal ma'am pro, process जो प्रोसेस होती है उसमें.
उसमें प्रोसेस दिया है, लेकिन उसमें भी कहाँ क्लियरली पंच विटनेस को ये बोला जाए, विटनेस को सिर्फ ये refresh करने के लिए दिया जाता है मेमोरी, ये बोला गया है।
Ma'am witness ma'am ma'am no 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 ma'am अपना क्या बोलते हैं,
हम्म।
Criminal manual, police criminal manual procedure में.
Police criminal manual procedure is the correct answer. क्योंकि अगर अपन बोलते हैं हमने CrPC में पढ़ा तो हमने CrPC में PANCHNAMA को लेकर कहीं पे भी नहीं पढ़ा है। ये बात आप लोग याद रखना। The inquest PANCHNAMA has to be done in accordance with the section of 174. ये 174 के कोलैबोरेशन से होता है। जब कोई पर्सन मर जाता है और उसका सस्पिशन होता है कि भाई वो तो उसका, उसने सुसाइड किया होगा, मर्डर किया होगा, उसका मर्डर हो गया होगा या एक्सीडेंट केस है, तो ये PANCHNAMA help out करता है कि whether the site of the dead body it can be gathered that the cause of death is natural और अननेचुरल। यहाँ से पता चलता है कि जब आप बॉडी को देखते हो, अगर उसको चाकू लगा तो यहाँ से समझ में ही आ गया मर्डर है। अगर वहाँ से कहीं से वो उसने सुसाइड करने की कोशिश की है, गोलियाँ खाई है, नस काट दी है, जंप मारा है, जो भी किया है, तो वहाँ से आपको पता चलेगा कि बॉडी का सस्पिशन क्या है। मतलब वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा सस्पिशियस जो है आपके दिल में कि ये मर्डर है क्या, ये है कि वो है।
है ना। एक्सीडेंट होता है कि ये एक्सीडेंट करवाया गया है या एक्सीडेंट नेचुरल हुआ है, तो ये PANCHNAMA आपको हेल्प करता है डेड बॉडी को देखकर कि कॉज ऑफ डेथ का आपको इंक्वेस्ट PANCHNAMA बताता है, ठीक है। नाउ मेमोरेंडम एंड निवेदन PANCHNAMA, ये निवेदन PANCHNAMA जो होता है ना, ये महाराष्ट्र में बोला जाता है, बाकी सब जगह पे इसे मेमोरेंडम ऑफ PANCHNAMA कहा जाता है, है ना। The statement made by the accused recorded before the pancha while the accused is in the police custody. जब पुलिस कस्टडी में अक्यूज होता है तो उसका जो स्टेटमेंट लिया जाता है मेड बाय द अक्यूज, जो स्टेटमेंट अक्यूज देता है और वो रिकॉर्ड किया जाता है पंचास के सामने, तो अक्यूज जब कब, जब वो पुलिस कस्टडी में होता है। अक्यूज मोस्टली इन्फॉर्म करता है पुलिस को उन विटनेसेस के सामने वो इंफॉर्मेशन जो कि क्राइम इन क्वेश्चन को लेकर है, जो उनके सामने हिडन पॉइंट है, और या वेपन्स है, वेपन्स है यानी कि चु-, अ, चाकू हो गया, छुरी हो गई, अ, तलवार हो गई, बंदूक हो गई, जो, जो भी वेपन्स अगर हम कहें, हाँ, और अदर आर्टिकल्स यूज, यानी कि या फिर कुछ और आर्टिकल्स जो यूज किए गए हैं, इसे मेमोरेंडम ऑफ PANCHNAMA का कहते हैं। हम महाराष्ट्र वाले इसे निवेदन PANCHNAMA भी कहते हैं। करेक्ट सोनिया?
Yes ma'am.
और आपने निवेदन पंचनामे पे तो बहुत सारा क्रॉस किया ही होगा।
मैम क्रॉस तो लेते हैं।
हाँ चलो, अब ये जो
But now, now I, I intend to, uh, be more sharper in cross.
हाँ, cross is a double edge weapon, तो we have to be quite smart. और क्रॉस करते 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 ही हम पॉलिश होते हैं, और लॉ पर हमें कमांड्स, कॉन्ट्राडिक्शंस पे समझ, कहाँ पे क्वेश्चन इन फुल लेंथ पूछना है, कहाँ पर हमें उसको उतना पूछना है और कितना जवाब देने के लिए लगाना है, that is only the art. मुझे इनफैक्ट मैं आपको बताऊँ क्या, सीरियसली स्पीकिंग, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, मतलब I don't know ये सारे बच्चे जो यहाँ पर है वो क्रॉस कैसे करते हैं, सीखना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे, पर मुझे बहुत दिल होती है कि मैं आप लोगों को सिखाऊं।
नहीं मैम सिखाइए प्लीज, बिकॉज क्रॉस तो कोई भी नहीं सिखाता है।
मैम ये
हमने तो रग, मतलब, अ, कितना स्ट्रगल करके सीखा है मैम, कितना स्ट्रगल किया, कितना स्ट्रगल किया।
हमने तो जी जान किया है, लेकिन सच्ची बोल रही हूँ कि मेरे को बहुत होता है कि आप लोगों को बताऊँ कि this is the way the question is to be asked, कौन से टाइप ऑफ क्वेश्चंस कहाँ पे हम लोगों को करने चाहिए, किस तरीके से, अ, जो ट्यूटर्ड विटनेसेस होते हैं उन्हें कैसे फंसाना चाहिए। मुझे ये बहुत इच्छा होती है सिखाने के लिए।
मैम लीजिए ना, प्लीज सिखाइए मैम।
आज ही तो कोर्ट में देखे हैं क्रॉस एग्जामिनेशन चल रहा था।
क्या बोल रहे हो विक्की?
आज ही मैम कोर्ट में गए थे तो मेरे सीनियर क्रॉस एग्जामिनेशन लिए तो देखे हैं।
हम्म। मतलब मुझे ना वो बात बहुत ऐसे एक अ, मेरा टाइम ऐसे था कि अ, जब क्रॉस एग्जामिनेशन हम चीफ में लेते हैं, जो चीफ में क्या है वो सब बोला जाता है, लेकिन जैसे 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 टेक ऑफ लिया जाता है कि हर क्वेश्चन को कैसे पूछना चाहिए, कुछ हार्मलेस क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए, और जो डिफिकल्ट होते हैं स्किल देखना चाहिए कि जो विटनेस की स्किल क्या है, उस स्किल को लेकर हम लोग ट्राई करें कि इस तरीके से। अ, और जो जजेस होते हैं कहीं ना आपको ऐसे बोलते हैं इसकी रेलेवेंसी क्या है, क्या जरूरत है ये आपको पूछने की, काय को पूछ रहे हो, क्या है इसका क्वेश्चन का क्या है आपको, इस इसमें तो नहीं है, ऐसे करके आप लोगों को ना बहुत कंफ्यूज भी किया जाए। इवन लॉयर वहाँ पे ये हो जाता है कि भाई क्या पूछने आए थे, अब तो हमारे कितने सारे लॉयर्स हैं मैंने जो देखा है क्रॉस की तैयारी करके जाते हैं, क्रॉस लिख के जाते हैं। मैं जब जिस मेरे सीनियर के पास काम करती थी ना, तो तब वो भी मुझसे क्रॉस लिखवाती थी। एंड रियली I appreciate, क्योंकि उन्होंने जब मुझे क्रॉस लिखाना लिख, लिखाना लिखाना स्टार्ट किया था, उसके बाद में मुझे समझ में आया था कि क्रॉस को लिया कैसे जाता है। मे बी आप लोग सोचते होंगे कि कितना भाषण देती है यार।
नहीं मैम ये जरूरी है।
मैम आपका एक्सपीरियंस बोलता है मैम, डेफिनेटली आपका जो पैशन है टुवर्ड्स प्रोसीजरल लॉ, ये बहुत कम दिखने को मिलता है। स्टेप्स फॉलो हर कोई करता है, लोगों को स्टेप्स फॉलो करके खत्म।
आपको पता है आपको सोनिया, जब मैं वो सीखती थी, हेरारकी होती है, जैसे हम लोग डीएलआर के पास, डीआरटी के पास कब जाते हैं, सर्कल ऑफिस के पास कब जाते हैं, रेवेन्यू मैटर्स को लेकर हमारे पास एक बहुत बड़ा मैटर था जब मेरे सीनियर के पास, उस समय I used to get tears in my eyes कि बाप रे ऐसा भी होता है क्या, हमें सिर्फ यही पता है, मैंने जो इन्हें बताया सिविल कोर्ट, सीनियर डिवीजन, उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट होता है, ये होता है, वो होता है, उतना ही हम लोग ने उनको जस्ट एक स्मॉल पॉन्ड में डाल के छोड़ दिया है। बट इनको अ, मुझे ऐसा फील होता है कि इनको ओशन का भी अनुभव करवाना चाहिए कि ये ओशन है, जाओ डुबकी मार के देखो कैसे लगता है। वो that time I used to cry very badly कि मुझे तो ये भी नहीं मालूम है, मुझे तो ये भी नहीं आता है कि सर्कल ऑफिसर के पास हम लोग कौन सा मैटर चैलेंज करते हैं, साकर संकुल में हम क्यों जाते हैं, डीआरटी ऑर्डर्स को लेकर क्यों जाते हैं, कमिश्नर के पास क्यों जाते हैं, डीएलआर में क्यों जाना पड़ता है, सिटी सर्वे में क्यों जाता है, अगर सेवन ट्वेल्व एक्सट्रैक्ट के अगर कोई मैटर्स होते हैं तो उसको कैसे चलाना चाहिए। With that I got lot of experience. मतलब सिविल का और मुझे सी भी नहीं आता था, वहां से मेरे एजेस जो है ना बहुत स्ट्रांग होते गए। On hats off to my senior जिन्होंने मुझे इतना दस साल काम करवाया। चलिए Without boring आगे बढ़ते हैं।
Yes, ma'am.
155 information as to non cognizable cases and investigation of such cases. अब हमने ना जब स्टार्ट किया था तो हमने सीधा सीधा बताया था इसे एनसीआर कहते हैं। नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट हमारे महाराष्ट्र में इसे एनसी कहा जाता है और आपके यहाँ पे एनसीआर कहते हैं, नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट। ठीक है, जो information officer in charge of police station में आती है कि जो भी नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस को लेकर, तो he shall enter the substance of the information in the book kept in the such officer as the form by the state government. इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो बुक प्रिस्क्राइब्ड है, यानी कि जैसे हमें स्टेट गवर्नमेंट जो प्रोवाइड करती है उसके हिसाब से ही इसको एनसीआर रिपोर्ट होने दीजिए, नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट होने चाहिए, उसको ये करते हैं। एनसी अलग बात ही होती है, नॉन कॉग्निजेबल्स की बात मैं कहूँ, no police officer shall investigate non-cognizable case without the order of magistrate having a power to try to commit uh, the case for trial. यानी कि कोई भी पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेट नहीं करना चाहिए without the order of magistrate, यानी जब तक मजिस्ट्रेट का इस चीज को लेकर ऑर्डर नहीं होता है तब तक उन्हें कुछ नहीं करना करना होता है। रुको, Any police officer receiving such orders may exercise the same powers in respect of the investigation. Arrest without warrant. अभी देखो आपको पता है कि जहां पर कॉग्निजेबल केसेस की बात आती है तो पुलिस वाले क्या करते हैं, बिना किसी मजिस्ट्रेट के, बिना किसी के ऑर्डर के सीधा अब उनके पास वारंट है क्या नहीं है, बिना वारंट के भी वो उस पर्सन को अरेस्ट करते हैं। ये केस रिलेट करते हैं two or more offences of which at least one is cognizable, the case shall be deemed. अब देखो एग्जाम्पल के तौर पे बताती हूँ कि यानी अब देखो 420 ऑफ आईपीसी लगा हुआ है, 420 आईपीसी ये बेलेबल है, नॉन बेलेबल है, कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल है, क्या है? हाँ, और 406 का एफआईआर है, रीड विद 34 है, तो इसमें कॉग्निजेबल कौन सा है और नॉन कॉग्निजेबल कौन सा है, जरा बताओ तो। हम्म, 420 आईपीसी कॉग्निजेबल है, 406 आईपीसी कॉग्निजेबल है, रीड विद 34 आप लोगों को पता है क्या है। क्या हुआ?
Non-cognizable, ma'am. Uh, sorry, cognizable.
दोनों के दोनों कॉग्निजेबल ऑफेंसेस है, है ना। अगर यहाँ पर कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस को लगाया जाता है तो क्या एफआईआर नहीं होती क्या? ऑफ कोर्स होती है, ऑफ कोर्स होती है। ठीक है, आते हैं 156 पर। अब बिफोर मूविंग इनटू 156 पहले आप लोग 156 का बेस समझ लीजिए।
156 का base is very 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 important. जितने भी आपको इंपॉर्टेंट अपने बैरेक में लगाने हैं उतने लगा लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये एक प्रोसीजर एस्पेक्ट होता है जिसे आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। What is 156? इसमें तो मेन है 156 3, लेकिन 156 क्यों आया, क्या जरूरत थी 156 आने की? जब एफआईआर हो ही रही है तो 156 का क्या बात आया है? Police officers power to investigate cognizable case. अब यहाँ पे वर्ड इन्वेस्टिगेट कहा जा रहा है कि पुलिस ऑफिसर को पावर है कॉग्निजेबल केसेस में इन्वेस्टिगेट करना बिना मैजिस्ट्रेट के ऑर्डर्स के। हाँ, बिना इन्वेस्टिगेशन के वो कुछ कर सकते हैं। हाँ, उनको जुरिस्डिक्शन होगी तभी वो केसेस में आगे बढ़ के देखेंगे। हाँ, उसकी लिमिट क्या है जो इस चैप्टर के अकॉर्डिंग दी गई है, ठीक है। No proceedings of a police officer in case shall be in a stage to be called in a question on the ground. अब, अब इसको ना हम पूरी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, ओके, इसको पूरी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। जस्ट अ मिनट ना, आपके सामने एक ब्लैंक स्क्रीन है, आप इस ब्लैंक स्क्रीन को समझने की कोशिश करना। यहाँ से आप 156 समझ गए ना, तो लाइफ टाइम आपको 156 के ऊपर जितने क्वेश्चंस आते हैं आप उसको लिख पाओगे, और 156 का बेस क्लियर होगा तो एज अ लॉयर भी आप लोगों को समझ आएगी कि भाई 156 होता क्या है। नाउ 156, 154 is equals to FIR. इतनी कहानी मैं आपको बता के आई हूँ एफआईआर की, है ना। 154 में आप लोग बोर भी हो गए होंगे 154 को सुनते सुनते। तो जब पुलिस वाले आपको बोलते हैं एफआईआर तो नहीं लेंगे, चल इधर से निकल बाहर, हाँ गेट लॉस्ट, नहीं लेंगे तेरी एफआईआर, भाग इधर से। तो अब पुलिस वालों के ऊपर क्या हम लोग चुपचाप, अगर पुलिस वाले एफआईआर नहीं लेते हैं तो क्या करेंगे? चुपचाप बैठे रहेंगे, चुपचाप सुनेंगे कि it is okay my dear? No. आप क्या करोगे? आप क्या करोगे? आप पुलिस ऑफिसर के अगेंस्ट कंप्लेन करोगे? ये तो बात की बात है, पहले तो एफआईआर होने दो भाई। तो उसको लेकर हम क्या करेंगे? आप लोगों को क्या करना है, एप्लीकेशन तैयार करनी होती है। Now what is this application about? ये एप्लीकेशन क्या होती है? क्या ये कंप्लेन होती है? क्या ये एप्लीकेशन क्या होती है? ये एप्लीकेशन वो होती है जो आपने देखा ना वहाँ पे कि एसआई को कंप्लेन की जाती है, एसआई को कंप्लेन की जाती है, सॉरी एसपी को कंप्लेन, एसआई मेरे मुंह से निकला, एसपी को कंप्लेन की जाती है, हमने देखा ये बात है ना। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं,
Ma'am, SI is also right.
yes yes correct, yes yes, पर मैंने वहां पे एसपी बताया था तो ये लोग कंफ्यूज ना हो जाए ना, इसीलिए मैंने कहा फिर से एसआई, क्योंकि हमको आ- आदत है बोलने के लिए एसआई है एसपी इसमें, इसीलिए मुंह से बोला मैंने, but it is correct, you are right, okay.
Superintendent in charge, that is also right, ma'am.
अब देखो, जब आप एप्लीकेशन देते हो जो कि कंप्लेंट फॉर्म में रहती है, क्या वो कंप्लेंट फॉर्म में रहती है? उस एप्लीकेशन को ड्राफ्ट कैसे करते हैं ये भी दिखाती हूँ कि इस एप्लीकेशन को ड्राफ्ट कैसे किया जाता है, आपके कंटेंट्स में क्या होना चाहिए, उस एप्लीकेशन को कैसे ड्राफ्ट की जाती है। आप कभी स्कूल या कॉलेज तो गए ही होंगे। अरे मैम ये क्या बोल रहे हो, हम क्या स्कूल कॉलेज नहीं गए थे तो आज लॉ स्टूडेंट्स होके यहाँ थोड़ी बैठते, है ना। तो फ्रॉम मिस्टर जो जो भी रहता है वो एक एप्लीकेशन देता है, from so and so, from so and so, जिसमें उसका नाम होता है, जिसमें उसका एड्रेस होता है, जिसमें उसका मोबाइल नंबर होता है, ठीक है। उसके बाद में हम लोग टू लिखते हैं, टू the SP या जो भी है, एसआई जिसको देने का है, सीपी को देने का है, एसआई को देने का है, एसपी को देने का है, कमिश्नर को देने का है। ये बात मैं क्यों कह रही हूँ बताती हूँ आप लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके साथ में केस लॉस जुड़े हुए हैं, इसीलिए मैं बोल रही हूँ। ये एप्लीकेशन इन सीसी में बोल रही हूँ मैं, लेकिन आप किसी भी एक अथॉरिटी को देते हो तो बाकियों को आप सीसी में डाल सकते हो। और ये सारी की सारी जो आपकी एप्लीकेशन होगी जिसे हम कंप्लेन कहते हैं, आप इन सभी को वही सेम कंप्लेन पोस्ट करते हैं, ठीक है, जिसमें आपका डेट आ जाता है, यहाँ पे टू आ जाता है, दिखाऊंगी कैसे करते हैं, don't worry. अब जब सीपी को इन लोगों का रेस्पेक्टिव एड्रेसेस जो होते हैं उन एड्रेसेस पे आप इन्हें क्या करेंगे, आरपीएडी रजिस्टर्ड पोस्ट, ठीक है, आरपीएडी करोगे। रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट सुना होगा इस बारे में कि जब आप किसी को खत भी भेजते हो, लेटर भी भेजते हो, तो उसके साथ में आप एक्नॉलेजमेंट लगाते हो कि सामने वाले के पास वो लेटर गया है कि नहीं गया है, ये आपको इस बात का प्रूफ देता है। जो एक आपको एक स्लिप दी जाती है पोस्ट से और उस उस स्लिप को आप ट्रैक करते हो कि कहाँ पे गया है, ठीक है, यानी कि this is called as a track report. वो स्लिप जो होती है उसमें से आप ट्रैक रिपोर्ट करते हो, ट्रैक करने के बाद में समझ आता है कि सीपी को रिसीव हुआ है कि एसपी को हुआ है कि कमिश्नर को हुआ है। जब आप उस एप्लीकेशन कंप्लेन को इन सभी लोगों को बोल रहे हैं जो ये पुलिस वाला है ये हमारी कंप्लेन नहीं ले रहा था, ठीक है, आप गए उनके पास, जैसे हमने सुना था 154 में ओरल दोगे वो क्या करेगा, रिड्यूस इन राइटिंग, सुन के आए हो आप ये सारी बातें, है ना, रिड्यूस इन राइटिंग।
रिड्यूस इन राइटिंग, वो आपको बताएगा और पूरी एफआईआर पढ़ के सुनाएगा और आप वहां पे सिग्नेचर करते हो और जब इन्फॉर्मेंट बन जाते हो। फिर इतनी बात सुनने के बाद में आप 156 क्यों कह रही हो मैम, इन्वेस्टिगेशन बात है, 156 का मतलब पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करने की है, मतलब तो उधर ही आता है ना, फिर आप ये सब क्यों करवा रही हो? तो कहने का मतलब ये है कि, कि पुलिस ने एफआईआर रजिस्टर नहीं की थी, इसीलिए मुझे कोर्ट के पास जाना पड़ रहा है। तो उससे पहले मैं क्या करूंगी, कोर्ट के दरवाजे से जाने से पहले मैं ये वाला जो पार्ट मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है कि आप इन सभी को एप्लीकेशन भेजेंगे। कोर्ट आपको बोलेगी कि आप रेस्पेक्टिव पुलिस ऑफिसर, आप सीधा वहां पे खड़े रह के ये नहीं बोल सकते थे मैं पुलिस स्टेशन गया था, पुलिस मेरी नहीं सुन रही थी, पुलिस क्या भी कर रही थी। कोर्ट आपसे पूछे कि रिटर्न में आपके पास क्या है कि आप पुलिस में गए थे, तो ये आपके पास प्रूफ है कि आप पुलिस में गए थे, ठीक है। आपने क्या किया, सीपी को एप्लीकेशन भेजा, एसआई को भेजा, एसपी को भेजा, कमिश्नर को भेजा, उनके एड्रेसेस पे भेजा। उस एप्लीकेशन कंप्लेंट को ये लोगों में से किसी ने भी एक्शन नहीं लिया है, उस कंप्लेंट के ऊपर कुछ भी एक्ट नहीं किया है। उस कंप्लेंट के ऊपर इन लोगों ने ना ही एफआईआर रजिस्टर की, ना ही कुछ किया, ठीक है। अब ये बहुत होशियार होते हैं, पता है क्या करते हैं, अगर ऐसी कोई एप्लीकेशन आती है पुलिस वालों के पास, ठीक है, और, और वो समझो ऐसी एप्लीकेशन है जो थोड़ा सा सिविल टच देती है, ये क्या बोल रहे हो आप, समझो प्रॉपर्टी मैटर, सिंपल बताऊं, प्रॉपर्टी मैटर, ये जो एप्लीकेशन है, अगर ऐसी बात है तो ये एप्लीकेशन ये लोग अपने लीगल डिपार्टमेंट में भेजते हैं। क्या पुलिस वालों का लीगल डिपार्टमेंट होता है क्या? आप क्या बोल रही हो? हाँ होता है, पुलिस वालों का भी लीगल डिपार्टमेंट होता है। वो लीगल में फाइल जाने के बाद में ये लोग डिसाइड करते हैं। आपको पता है, आप मेरी वीडियो ऑन नहीं है, नहीं तो मैं आपको एक्शन से बताती कि जितना पेपर है ना उतना पैसा है। समझ रहे हो मेरी बात को? अगर आप इस बात को समझ गए ना तो लॉ समझने में बहुत आसान होगा। अब मैंने आपको लेमन लैंग्वेज में बोला ये बात, जितना पेपर उतना पैसा, समझ जाओ इस बात को, ठीक है। अब जैसे ही ये, ये फाइल लीगल डिपार्टमेंट में जाती है तो ये लोग डिसाइड करते हैं कि एफआईआर रजिस्टर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
मैम इसका क्या मतलब हुआ जितना पेपर उतना पैसा?
बेटा जितना पेपर उतना पैसा का मतलब आपको मैं बताऊंगी बाद में, अभी ज्यादा नहीं बता रही हूं मैं। अ, आपने कभी हाथ में पेपर्स उठाए?
कौन से पेपर्स मैम?
कौन से भी पेपर्स उठाए ऐसे समझो दस बीस पेपर्स उठा के एकदम उसका बंडल बनाया है,
जी मैम, बहुत ज़्यादा।
Yes ma'am.
है ना? तो पेपर का वेट कितना है समझो आपके हाथ में जितने भी पेपर है उतना वेट उतना पैसा।
Yes ma'am.
जब प्रैक्टिस में उतरोगी ना, जब प्रैक्टिस में उतरोगी ना बेटा शिवानी, तो आप मुझे
बताऊं क्या?
Yes ma'am.
बताओगे कि मैम इसका मतलब ये होता था क्या, मतलब सामने से पेपर्स देख के ये बताया जाता था क्या कितना लोगे और कितना काम करोगे।
जी मैम देखते हैं मैम, कैसा होता है।
हम्म, कुछ बातें ना समझने की होती है, कभी कभी छोड़ देनी अच्छी बात होती है, है ना?
Yes ma'am.
चलो, तो ये जब लीगल डिपार्टमेंट में फाइल जाती है तो ये लोग डिसाइड करते हैं कि whether the FIR is to be registered और नॉट, यानी कि एफआईआर होनी भी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए।
Yes ma'am.
ठीक है, अगर समझो एक बात, वहां से लीगल डिपार्टमेंट से फाइल आती है कि ये एक सिविल मैटर है और FIR can not be registered, उसके बाद में यहाँ पर ही ये लोग क्या करते हैं, क्लोजर रिपोर्ट देते हैं यहाँ पे। This is a closure report. ठीक है, समझ में आया इतनी बात कि जैसे आप यहाँ पर जाते हो उनके बाद ये लोग अपना फाइल लीगल डिपार्टमेंट में जब भेजते हैं तो उन्हें लगता है कि ये तो केस बनने जैसा ही नहीं, ये तो क्रिमिनल केस है ही नहीं, it can not set the criminal law in motion. तो if not then what they are going to give a closure report to an accused person, even if this is not called as accused, because still he is not an accused, still he is not an accused. ठीक है, लेकिन जिसके अगेंस्ट में कंप्लेन आती है उसे एक क्लोजर रिपोर्ट दिया जाता है। ठीक है, this closure report states that the case is civil and the case gets closed over here. और ये क्लोजर रिपोर्ट कौन देता है? ये क्लोजर रिपोर्ट ये आईओ देता है और उसके ऊपर वो सिग्नेचर करता है कि the case is closed. ठीक है, this is a closure report. और उस क्लोजर रिपोर्ट में क्या होता है? उस क्लोजर रिपोर्ट में वो कंटेंट्स लिए जाते हैं उस कंप्लेन के जो इनके पास आती है, और उस कंप्लेन के हिसाब से वो कहते हैं कि इसमें कुछ भी क्रिमिनल, अ, था ही नहीं इंग्रेडिएंट कि हम लोग इसको एज एन एफआईआर रजिस्टर करें। तो this is a closure report. क्या इतना पैटर्न समझ में आया?
जी ma'am.
Madam, any time duration for closure report?
No time duration for a closure report. No time duration. No time duration.
That's why it will be delay.
Yeah, they take an opportunity na. That's why I said, जितने पेपर उतने no.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. <laughs> Thank you.
Everybody has understood this much. यहाँ तक समझ में आया कि ऐसा कुछ होता है तो आप लोगों को कहाँ कहाँ और देखो क्या क्या आप फेस करते हो।
मैम और शिवानी से पूछे समझ में आया कि नहीं आया? जितने पैसे उतने नो।
विकी आपकी आवाज है ना मेरे को बहुत दबी दबी आती है बेटा।
मैम हम बोल रहे हैं शिवानी से पूछिए अब अब समझ में आया या नहीं आया, जितने पैसे उतने नो।
यस मैम
पूजा से पूछूं?
जी।
शिवानी आपको समझ आया कि नहीं बच्चे?
यस मैम आ गया। यस मैम आ गया।
पक्का ना मजा आ रहा है समझने में?
Yes ma'am. Yes ma'am.
Madam, it means uh, investigation officer should uh, send a closure report to victim and accused also, ma'am.
ये ये no, no, the closure will report will be given to the uh, accused person, but not to the complainant. There they what do do you know? They don't give this report to them. Why they don't go? Why they don't give this report? Because उनको मालूम है if they'll give, they'll come into a problem. So they, they, they don't give. वो लोग बोलते जाओ RTI मंगाओ. They ask for an RTI. For the victim, they don't give a closure report. The closure report is only given to the person on whose complaint has been come before them. जिनके उनके सामने जो कंप्लेन आई है ना, जिस पर्सन के अगेंस्ट, उन्हीं को वो क्लोजर रिपोर्ट देते हैं। विक्टिम को वो क्लोजर रिपोर्ट नहीं देते। उसके अगेंस्ट वो बोलते जाओ आरटीआई निकालो, जाओ इधर से। है ना सोनिया?
Protest petition, how, how can he proceed to protest petition, ma'am, without information?
Now the protest petition would be when he gets a copy of this through an RTI, or from that they file an appeal.
Yes, ma'am.
From there they file an appeal that I require this document. The police has given a closure report on this, this date and I require this document. With this, they get the closure report and then they can file a protest petition.
It means victim don't get any report
No, no.
through court also.
See, clo you are talking about the co court. Court के में जाके police give B summary and C summary report.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
If the matter is not made out, I'll tell you what is a B summary and a C summary report. Have you heard about B summary?
No, ma'am.
When a police gives a B summary report, have you heard about B summary?
जब पुलिस को कोई भी एविडेंस नहीं मिलता है या वो चार्जशीट नहीं फाइल करती, तो उन्हें ऐसे लगता है कि भाई क्रिमिनल केस तो बनता ही नहीं है, जो किया था वो भी नहीं बन रहा है, तो पुलिस जाकर बी समरी रिपोर्ट फाइल करती है। You know this Sonia? You तो मस्ट बी नोइंग ना बाबा। Sonia, are you there in the class?
Cool climate. <laughs>
Full, full what? Full what?
All are in shock, ma'am.
All are in shock. ये क्या होता है? ये क्या बोल रही है मैडम? <laughs> हाँ Sonia, you must have heard ना B summary and C summary report.
Yes, ma'am.
आप भी कुछ नहीं बोल रहे हो, आप भी चुप हो, ऐसा क्यों?
Ma'am, there are only two lines in that B summary report.
There are what what?
There are only two lines in B summary report.
हाँ, there are only two lines. But what is hmm
And, and in fact, they give, they give, uh, samaj patra <laughs> to the one complaining also.
<laughs> Correct, correct. You know what is A summary, B summary and C summary. You must be knowing, correct, no?
Yes, ma'am.
Okay.
Ma'am, in fact, अभी आपने जो ये, uh, ये जो बताया है, this one which is, uh, closure report.
You don't know about this closure report?
No, no, no. You gave very correct information about closure report and you filled in the gaps also. So now we know where the preparation is actually being made. It is much before the case.
That's what we have to do. Case file करने से पहले ही आपको ये सब चीजें मालूम होनी चाहिए। तो that's why I'm saying ना 156 is only not this much कि आपने तीन पैराग्राफ रीड कर दिया और आपको समझ में आ गया कि 156 क्या करना है। अगर पुलिस कंप्लेन नहीं देती है तो मैजिस्ट्रेट के पास जाना है, मैजिस्ट्रेट के पास हम रिटन कंप्लेन देंगे, उसके बाद मैजिस्ट्रेट डिसाइड करेगा without using the judicial mind उसको 156(3 का ऑर्डर करने का है। लेकिन उसमें भी जो प्रोसेस अगर वो अडॉप्ट करता है, एविडेंस लेता है, कंप्लेनेंट को एग्जामाइन करता है ऑन ओथ, बस इतना ही क्राइटेरिया 156 का अपने को मालूम रहेगा, but not to the depth and the detail कि भाई
Ma'am, but I, I'm, ma'am, I'm a little confused. Ma'am, this person will, the person filing the report will go back
The person filing the report.
RTI, then he'll get the, uh, get the paper.
हाँ, हाँ,
The, the person, that is the victim or the complainant or the informer. I mean, who is in need?
या, या
Ma'am, वो जाएगा, बोलेगा मुझे अब आरटीआई में दे दो। दोनों को तो फ्री कॉपी मिलनी चाहिए ना मैम।
नहीं, वेयर is कहाँ पे लिखा है क्लोजर रिपोर्ट के अंदर कि they suppose to provide the free copy?
Ma'am वही तो पूछते हैं ना, एक को मिल रहा है जिसके अगेंस्ट कंप्लेंट है उसको तो रिलीफ मिलता है, फ्री में रिलीफ मिल रहा है।
तो मैंने क्या बोला आपको, मैंने क्या बोला आपको डियर? मैंने आपको ये बोला जितना पेपर उतना पैसा, नहीं समझी क्या?
मैं समझ गई मैम, लेकिन वो जो प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट फाइल करना होता है, प्रोटेस्ट पिटिशन जब आप फाइल करते हो, उसका जो ट्रू क्रक्स है वो मुझे आज समझ में आया।
हाँ, ऑब्वियसली इसके ऊपर ही तो हम, अ, जाते हैं ना, और यही तो क्रक्स होता है जिस वजह से जो विक्टिम होता है वो अल्टीमेटली सफरर बन जाता है, विक्टिम जो होता है अल्टीमेटली अक्यूज बन जाता है, वो बेचारा मरते रहता है। और ये आया आराम से अपना बैठा, चाय कॉफी पिया, उधर हाय हेलो किया, स-, अ, स-, अ, इंस्पेक्टर, मैं क्या बोलूं, मेरे कुछ भाषाओं को कंट्रोल नहीं होता इधर मुझे करने के लिए। और वो
नहीं, करेक्ट है। इनफैक्ट मुझे अब एक क्लोजर रिपोर्ट में गलती अभी समझ में आई है, which I will not go and protest, I will clear it here only.
You have to do that, no need of protest, protest petition also, no need. और वो कौन सी गलती है आपकी?
Ma'am, not my fault.
Hmm,
We, we will have to use another method. Ma'am, खाना तो ऐसे है, चाहे राउंड अबाउट खा लो, खाना तो है।
हाँ, वो तो ऐसे खाओ या वैसे खाओ बराबर,
ऐसे खाओ या वैसे खाओ, तो वैसे खाना पे बेटर होगा।
तो वैसे ही खाइए ना।
हाँ।
चलिए, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया। अब मैं बढ़ती हूँ 156 की तरफ, ठीक है। इनमें से किसी ने आपकी नहीं सुनी, आप कहाँ जाओगे? नॉक नॉक, कौन है? मैजिस्ट्रेट है। मैजिस्ट्रेट के पास जाके क्या करोगे? रिटर्न कंप्लेन दोगे। मैजिस्ट्रेट उस रिटर्न कंप्लेन का क्या करेगा? अचार डालेगा क्या? उस रिटर्न के कंप्लेन के ऊपर मैजिस्ट्रेट को कॉग्निजेंस लेने हैं। क्या लेना है? उसके ऊपर कॉग्निजेंस लेना है। कैसे लेगा वो कॉग्निजेंस? जैसे ही आप रिटर्न कंप्लेन फाइल करते हो उसके साथ में आपको एफिडेविट देना पड़ता है। क्या प्रियंका श्रीवास्तव की केस नहीं पता क्या? पता है, पता है, आप सभी को पता होगी, है ना। प्रियंका श्रीवास्तव का केस है। प्रियंका, अ, जिसमें वो क्या बोलते हैं कि आप जो भी कंप्लेन देते हो उसको इन द फॉर्म ऑफ आपको एफिडेविट देनी पड़ती है, यानी कि complain supporting affidavit with list of document. कि आपका वैसे हम क्या करते थे पता है, इससे पहले इस प्रियंका की केस लॉ आने से पहले हम लोग जस्ट अ कंप्लेन फाइल करते थे, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट फाइल करते थे, वकील पत्र फाइल करते थे और हम केस को फाइल कर देते हैं।
लेकिन after this Priyanka case court ने कहा कि आप लोगों को जो कंप्लेन है उसके साथ में you need to give an affidavit. What affidavit? कि आपका जो कंप्लेन का कंटेंट्स है वो ट्रू है, ऐसे लेकर आप जाके क्या देते हो, एफिडेविट देते हो। और उस एफिडेविट में उस कंटेंट्स को लेकर आप क्लियरली स्टेट करते हो कि the contents in the complain are true and correct, और आप उस कंप्लेन में कुछ भी ऐसा नहीं कह रहे हैं जो नहीं होना चाहिए। अब जो मैजिस्ट्रेट होता है ना, 156(3 का मतलब होता है वो कोर्ट क्या करता है, मैजिस्ट्रेट क्या करता है, पुलिस को डायरेक्शन देता है एफआईआर रजिस्टर करने के लिए, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर एफआईआर का ऑप्शन आप लोगों को नहीं दिया गया तो आप पुलिस के पास तो ठीक है, मैजिस्ट्रेट के पास दूसरा ऑप्शन क्या है? मैजिस्ट्रेट के पास दूसरा ऑप-, अगर मैजिस्ट्रेट 156(3 का ऑर्डर नहीं करता, पुलिस को डायरेक्शन नहीं देता कि नहीं एफआईआर नहीं होगी, आप इसीलिए तो कोर्ट में गए हो क्योंकि पुलिस आपकी नहीं सुन रही थी, इसीलिए तो आप मैजिस्ट्रेट के पास गए हो कि हमने रिटर्न कंप्लेंट चलो आपके पास फाइल कर देते हैं, आप तो कॉग्निजेंस लीजिए, आपका जो भी प्रोसीजर था हमने फॉलो किया है। उसके बाद में, अ, जब आपको एज अ कंप्लेनेंट आपको ऑन ओथ कोर्ट क्या करता है, आपका एग्जामाइन करता है, आपको बोलता है अगर आपको कोई विटनेस लेना है अपना विटनेसेस भी लेके आओ, अगर आपको फर्दर एविडेंस नहीं लीड करना है क्लो-, क्रॉ-, क्या करो, एविडेंस को क्लोज कर दो। क्लोज करने के बाद में क्या होएगा, आपकी आर्ग्यूमेंट होएगी, आर्ग्यूमेंट के बाद जजमेंट का प्रोसेस आता है। तो कोर्ट क्या करता है, क्या 156(3 का ऑर्डर कोर्ट कर देता है after listening to the argument, या कोर्ट को देखना है कि जो लॉ है वो criminal law set in motion होता है कि नहीं, ये चेक करना है, ग्रेविटी चेक करनी है, इंग्रेडिएंट्स चेक करना है, या उसे अपना जुडिशियल माइंड ना अप्लाई करते हुए भी 156(3 का ऑर्डर कर देना है। पहले 156(3 करने के लिए कोर्ट फटाफट कर देते थे, लेकिन कुछ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ऐसे जजमेंट्स आए जहाँ पर जो judicial magistrate first class reluctant हो गया 156(3 का ऑर्डर करने के लिए। फिर उसने क्या करना स्टार्ट किया, 202। 202 क्या होगा, जब 202 आएगा तब मैं आपको बताऊँगी। क्या फिलहाल आपको 156 का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ?
Yes ma'am.
Any difficulty?
No ma'am.
मैं आप लोगों को अपनी 156(3 की कंप्लेन कैसे ये करते हैं मैं दिखाती हूँ। एक मिनट, हाँ मैं फिर से ये करती हूँ।